Class 10th, Exercise 2.3, Question No.1, Third Part Px is equal to x4 minus 5x plus 6, Gx is equal to 2 minus x square हम सब से पहले क्या करेंगे? देखिए, 2 minus x square है तो हम x की चीजें जु है, x की जो पावर है, x जो है इसको हम पहले रख देंगे और constant बात में रखेंगे यहां पर देखिए यह minus x square है और हमें क्या value चाहिए x की power 4 चाहिए plus x की power 4 चाहिए यहां पर देखिए minus x square है इसमें हम किस चीज़ का multiply करें कि value हमें x की power 4 मिल जाए यहां देखिए यहां x की power 2 है यहां पर 4 है यानि किस चीज का multiply करेंगे x की power 2 का अब यहाँ minus है यहाँ plus है तो यहाँ पर भी हम multiply किस से करेंगे minus, अब यहाँ देखिए minus x square multiply minus x square क्या value आई? x की power 4 तो हम यहाँ किस से multiply करेंगे? minus x square अब minus x square का minus x square से multiply हुआ बाग्या value आई? x की power 4 तीक है? यहाँ पर हम sign change कर देंगे यह plus का था तो यह minus का कर दिया next step, plus 2 का multiply minus x square से करेंगे अब यहाँ देखिए कोई x square है ही नहीं तो हम सीधे यहाँ अलग से लिख देंगे minus 2 x square तीक है? अब यह minus था इसको plus कर देंगे x4 minus x4 तो हो गया 0 यहाँ पर इसको हमने लिखा तो यह हो गया plus 2 x square अब बाकी जो उपर की चीज़े बचे वो भी हम नीचे कॉपी कर लेंगे minus 5 x plus 6 अब यहाँ पर जो highest power है ना उसका ध्यान दे ना ऐसा नहीं 5 x से करने बैठ गया आप highest power क्या है हमारी x square तो minus x square में आप क्या multiply करोगे कि 2 x square आजाएं minus x square में आप किस चीज़ का multiply करोगे कि 2 x square आजाएं minus x square में किस चीज़ का multiply करोगे कि 2 x square आजाएं यहाँ पर हम multiply कर देते हैं 2 का minus minus cancel हो जाएगा 2 x square हो जाएगा यहां पर हम ने minus 2 minus x square का minus 2 से किया हमारा answer आया plus 2x square अब plus 2 का multiply minus 2 से किया value कितनी आया हमारी 2 to the 4 और minus 4 अब इनके हम sign चेंज कर लेते हैं यह plus का है नीचे का तो minus का यह minus का है तो plus का यह हो गया आपका 0 यह आपका बचा plus 10 यह आपका बचा है minus 5x तो कोशेंट तो हमारा हो गया minus x square minus 2 और remainder हमारा हो गया minus 5x plus 10